इस वीडियो के अंदर आप milling machine के टेबल का मैकेनिज्म देखेंगे, किस तरह से टेबल लेफ़्ट टू राइट या राइट टू लेफ़्ट मूव होता है ऑटोमेटिकली, तो उसका मैकेनिज्म देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे बेवल गियर का सेट लगा हुआ है, एक बेवल गियर ये लगा हुआ है और एक बेवल गियर ये लगा हुआ है, ठीक है, और ये नीचे बेवल गियर लगा हुआ है। तो बेसिकली नीचे वाला जो बेवल गियर है इसको पावर का जो ट्रांसमिशन होता है वो मोटर से आती है, ठीक है। एग्जैक्टली किस तरह से आती है वो मैंने एक और वीडियो में आपको दिखाया है प्रैक्टिकली कि किस तरह पावर आती है। तो जैसे ये बेवल गियर रोटेट होता है, ठीक है, तो इससे आपका ये वाला बेवल गियर रोटेट होगा और इसकी वजह से ये वाला बेवल गियर रोटेट होगा। लेकिन जब ये रोटेट होता है तो ये वाला बेवल गियर और ये वाला बेवल गियर ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन रोटेट होंगे, मतलब एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन रोटेट होगा और एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन रोटेट होगा, है ना। ये आपको बेवल गियर के मैकेनिज्म से समझ में आता होगा, ठीक है। लेकिन अभी ये जो टेबल है, ये तो बेवल गियर का मैंने बता दिया आपको। अभी ये जो टेबल है, ये टेबल बेसिकली इस पे जो स्क्रू है इसके ऊपर माउंटेड रहती है। जैसे स्क्रू लेफ्ट टू राइट जाता है या राइट टू लेफ्ट जाता है तो ये टेबल भी उसी हिसाब से मूव करती है, ठीक है। अब ये स्क्रू कैसे रोटेट होगा वो आप समझिए। अभी क्या है, ये बेवल गियर रोटेट हो रहे हैं, लेकिन इन बेवल गियर में और स्क्रू में कोई कांटेक्ट नहीं है। तो उसके कांटेक्ट कराने के लिए यहाँ पे क्लच लगा हुआ है, एक क्लच ये लगा हुआ है, एक क्लच ये लगा हुआ है, ठीक है। और इस क्लच को एंगेज और डिसएंगेज करने के लिए लीवर लगा रहता है, आपने मशीन के सामने देखा होगा, उसको लेफ्ट कर दो राइट कर दो तो उस हिसाब, ठीक है। तो जैसे ये क्लच से आपने, इस क्लच से आप क्या करोगे, ये जो स्क्रू है और ये वाला बेवल गियर है इसको एंगेज कर दिया, ठीक है। तो जैसे ही जिस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है उस डायरेक्शन आपका ये रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ये रोटेट हो रहा होगा आप समझ सकते हैं यहाँ पे ये स्क्रू है और ये नट है, ठीक है। तो नट एंड स्क्रू मैकेनिज्म लगी है, ये नट क्या है यहाँ पे फिक्स है, और ये आप समझ लीजिए ये नट बेसिकली इससे टच नहीं है बेवल गियर से। बेवल गियर का जो सेंटर होता है उस तरह से वहाँ पे कहीं ये नट नीचे फिक्स रहता है, ठीक है। तो नट फिक्स है और जैसे ये रोटेट होगा तो ऑब्वियसली ये लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट मूव करेगा, डिपेंड करता है कि क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है एंटी क्लॉकवाइज रोटेट। तो जैसे अभी ये एंगेजमेंट में तो इस तरह से रोटेट हो रहा होगा, रोटेट होने के साथ ये क्या करेगा, टेबल को इस तरह से मूव कराएगा। अब जैसे हमने इसको वो कर दिया, इसकी जगह हमने इसको इंगेज कर दिया, इस वाले को, इस वाले को आप इंगेज करोगे तो जिस डायरेक्शन में ये रोटेट हो रहा होगा उस डायरेक्शन आपका स्क्रू रोटेट होगा, ठीक है। मान लीजिए अभी ये क्लॉकवाइज में इधर रोटेट हो रहा था तो इस तरफ एंटी क्लॉकवाइज में, ठीक है। तो एक तरफ ये लेफ्ट टू राइट जाएगा और दूसरी तरफ से राइट टू लेफ्ट, डिपेंड करता है कि इंगेजमेंट जो क्लच है वो किस तरफ वाले बेवल गियर से इंगेज है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा, ओके।
और जब क्लच इंगेज नहीं होगी किसी से, है ना, जब ये क्लच इंगेज नहीं होगी तो ये दोनों, ये गियर्स वगैरह तो रोटेट होते रहेंगे, ठीक है, लेकिन आपका ये स्क्रू रोटेट नहीं होगा। तो उस केस में आप मैनुअली इसको रोटेट करा सकते हैं, ठीक है। और ये क्लच को इंगेज और डिसंगेज करने के लिए बाहर क्या लगा रहता है, लीवर लगा रहता है, आपने देखा होगा, उस लीवर से ये इंगेज और डिसंगेज होते हैं। जब लीवर सेंटर में होता है तो ये न्यूट्रल पोजीशन होती है, लीवर को लेफ्ट साइड में कर देंगे तो लेफ्ट वाला बेवल गियर इंगेज हो जाता है और राइट में करेंगे तो राइट वाला गियर इंगेज हो जाता है। So thank you.